कि यूट सब कैस क्या हाल चाल है आप सभी को दिल से वेलकम करते हैं क्राप्टर एमसी हाई पिक्सल स्काइबलों के इक और नीव वाले वीडियो पर तो आपने पिछले वाल एपसोड में देखा था हम लोगों के पास प्रोजन सेथ वेगला था साथी सथ जब हम उसका तो बहुत सारे बंदे आप लोगों में से जो है वो सजेशन दिये थे कि जो हम लोगों का यहां मेगमा आर्मर है इससे अपग्रेड करने का मतलब की मैक्स करने का तो आज मैं इस वाले एफसोड में आपको बताने वाल हूँ अगर आपके पास मेगमा वाला आर्मर है तो आप कैसे इसे मेक्स कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास नहीं है लेकिन आपको बनाना है तो कैसे बनाना है इसका भी बीडियो गयज मैं बहुत पहले बना चुका हूँ तो जरू सु जरू गयज एक बार चेक आउट करेना क्योंकि हमें यहां पर सेथ विगरा चलाने मे हमें माना की काफी जाता नीड हो रही है अगर मैं यहां पर या रेड्स्टोन का आर्मर पहनु ना तो मुझे वह डिपेंस और हैल्थ वगरा उतना जादा नहीं देगा सिर्फ और सिर्फ माना देगा लेकिन हम लोग के पास एक और आप्सन है कि हम लोग यह जो मैं अभी हमोपर पहना हो इसे मैं चाहूं तो **** कर सकता हूं अभी वैसे हम लोग का जो기는 ऐस मिनियन वाला मिशन था अभी के लिए मेरे पास a magma minion already था मुझे बिस check करना हो यह पर ऐपने player से, गयज एक बर confirm करना होगा तू गैज यहाँ पर मैं पूरा खा पूरा guys खोजा, okay खोजने के बाद yes, Okay, caass मुझे नहीं मिला Okay तो कैज मैं सोच रहा हूँ !! एक बार deep वाले cave वाले cave पर जाते हैं guys आपको गैस कोई भी आर्मर से यहां पर आपको मेगमा में जो है उसे मारना होगा जैसे आप मारोगे मारोगे आपका हेल्थ और माना गैस दोनों बढ़ जाएगा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है अभी मैं आपको लाइप प्रूप दिखाने वालों यहां जब मैं आया तो यह जो यहां पर मेगमा क्रीम है यह दरसल क्या है ना कि काफी जादे डिले डिले से गैस वह स्पॉन हो रहे हैं 500 लेबल के हैं अच्छी बात है बट नीचे नहीं आएंगा तो कैसे मैं इन्हें मारूंगा अगर यहां पर बोवगरा से मारता हूं तो मुझे आइडिया नह मुझे लगता है माना 120 के आसपास होगा क्योंकि मैं लीपिंग सोड यूज कर रहा हूं इससे क्या होगा कि लीपिंग सोड यूज करने से यह आपको एक्ट्रा 10 या 20 माना एक्ट्रा दे दे रहता है ओके तो मेरा रियल माना जो है वह 120-110 के आसपास होगा तो यहां मैं थो मेहनत करके हमें मेगमा आर्मर को अपग्रेड कर देना चाहिए तो मैं क्या किया फिर से यहां से रिटेन आ गया देखो जब जान रहे हैं यहां पर काफी ज्यादा डिले हो रहा है तो क्या करेंगे मैं वैसे भी ना एक बार बो लेके जाओंगा और फिर गया हम लोग नहीं बोलूगा बट थोड़ा सा जुगार करके एक अठ्रा बनाना सकते हैं मैं आपको फो भी बताओंगा हम लोगों का जो भाय लोग है वह यहां पर बनाया है वैसे ही फाल मैं आपको बाद में दिखा दूंगा तो यहां गये से रिटेन आके यह सारे चेस्ट में गैस एक एक करके चेक किया सब में काइस हम लोगों का ब्लेज वाला जो मिन्यन है वो लगा दिये हैं अभी हम लोग ब्लेज मिन्यन का रेस पे लगे हुएं फिलाल के लिए तो यहां कैस मैं सभी का सभी जो है ना वो चेक किया बट अनफोर्टनेटली मुझे यहां पर सिर्परशिप यहां पर इंचांटेड क्रीम मिला और बाकी कैस मुझे कुछ भी देखने को नहीं मिला इटमिंस की कैस यहां पर कोई प्लेयर के इंवेंट्री पर है मैं यहां पर एक बार भाय लोगों से यह मिन्यन वगेरा ले लेत और फिर यहां पर मुझे यह जो अभी नॉर्मल दो तिन लेवल के मिन्यन है अभी फिलाल तो यही कर रहे हैं तो वह लगा लेते हैं दोनों मिन्यन लगाने के बाद मेरे पास वह भी था आपका यहां पर इंचांटेड यह लावा वकेट ठीक है वह भी गाईज मैं लगा माना 112 यह चीज़ काउंट करना और इसके बाद जब वीडियो अंत होगा तब आप कंपेर कर लेना कि मैंने अभी इस वीडियो के अंदर सिर्फ और इस वीडियो के अंदर कितना बढ़ाया यह इसका भी एक लीमिट है जब तक कि वह मेक्स ना पहुंझ जाए उसकी बाद और नहीं बढ़ता है मेक्स हेल्थ और मेक्स माना कितना होगा मुझसे तो आइडिया नहीं है अगर आप अल्रेडी बना चुके हैं तो कॉमेंट करके बता देना था कि बाकी बंदों को भी पता चल सके तो मैं फिलाल यहां पर दो मिनियन लगा दिया था तो दोनों मिनियन को मैं ऐसा ही माते जारू हूँ अभी मेरा हेल्थ गैस 811 के असपास हो गया और माना गैस 136 यहां पर हो गया दरनेशल गैस यहां पर मिनियन मानो भाई के पास था तो मैं यहां पर मैक्स वाला जो मिनियन है वो भी लगा देता हूँ लावा वकेट लगा के इस से क्या अप्ग्रेड हो सब्सक्राइब बट ऐसा पॉसिबल नहीं है मेरे पास इतना नहीं है इस वज़े से चोटे-चोटे चीजों से हमें शुरुआत करनी पड़ेगी अभी दो लेबल का एक मिनियन है एक तीन लेबल का और सिर्फ पॉसिफ गैज एक ही मेक्स लेबल का है तो अभी मेरे पास करेंट में हेल्थ 813 हो चुका है और माना गैस देखो वड़के 140 हो गया है अब मैं क्या करता हूं जल्दी से थोड़ा देर ग्राइंड करता हूं और फिर गैस वीडियो फॉरवर्ड करके दिखाता हूं तो यहां गैस मैं थोड़ा देर ट्राइ किया और इसके बाद अभी देख लो हेल्थ मेरा 822 का हो चुका है और माना गैस 108 मैं अगेन आपको बोल देता हूं कि यह जो मैं लेपिंग सोड यूज कर रहा हूं इस वज़े से मेरा माना थोगा सा अधिक दिखा रहा है दरसर रियल माना अभी इतना नहीं होगा 140 के आसपास होगा या फिर 145 आसपास होगा की तो यहाँ पर में अगर कोई दूसरा आइटम पकड़ूँ गा तो मेरा माना गणा घट जाएगा ऐसा अथि यह माना मतलब सिर्फ उस यह फिलाल के यूज कर रहा हूं तो एशा ही आपको धीर सारा यहां पर जितने सारे भी मेगमा मिलेंगे या फिर मतलब किस पॉन होंगे वो आपको मारते जाना है मतलब अगर आपके पास मेक्स मेक्स लेवल के मिनियन है तो अच्छी बात है आप जल्दी से अपग्रेड हो सकते हो लेकिन अगर लो लेबल है जैसे मेरा तो थोड़ा दिले डिले से स्पॉन हो रहे है और कम-कम स्पॉन हो रहे है बट गैसा मिल तो रहा है हर दो मिनट में मुझे एक हैल्थ एक माना या फिर 1 मिनट 30 सिकिंड की आस-पस कहिने कहीं मुझे यहां पर मिल जा रहा है मैं यहाँ पर थोड़ा देर यह सब को किल करता हूँ मेगमा को जितनी सारे वे स्पॉन हो रहे हैं इसकी पाद ना मैं अभी क्या करूँगा एक बो लेके जाऊँगा और उपर में जो धेर सारे मॉब्स थे यहाँ पर डीप केप में डीप केप पर हम लोग जाके चेक करने वाले हैं कि अगर मैं उन्हें मारता हूँ तो क्या मुझे यहाँ पर यहाँ पर हेल्थ और माना बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा अगर आपने यह यूज किया है तो जरूर बताना मैं अभी तक यूज नहीं किया हूँ मैं अभी वैसे ही यूज करने वाल हूँ और बता दूगा गाईस यह होता है या फिर गाईस नहीं होता है तो काफी ज़्यादा लेट हम लोगों ने यहाँ पर grind किया और अभी guys आप लोग health देखोंगे तो देख लो guys भाई कहां 800 का health था और कहां अभी इतना ज़्यादा health हो चुका है माना भी guys 110 के आसपास था और कहां guys आपको 150 plus आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो अभी मैं क्या करता हूँ जल्दी से guys यहाँ पर मेरे पास बो अल्टरेडी है ठीक है मैं बो यहाँ पर पकड़ लेता हूँ बो पकड़ने के बाद guys क्या करूँगा मैं arrow मेरे पास नहीं था मैं arrow खरेद लूँगा फिर deep cave में हम लोग जाते है मेरा जो यह माना और health है यह बढ़ेगा या फिर नहीं बढ़ेगा XP वेगरा जो है वो बढ़ रहा है बट मुझे नहीं लगता guys यहाँ पर बढ़ेगा I don't know guys ऐसा क्यों हो रहा है जबकि ऐसा तो होना चाहिए अच्छा हुआ guys मैं यह सब ध्यान नहीं दिया वरना काफी ज़्यादा डिले हो सकता था मैं यहाँ पर थोड़ा दिर grind किया बस से पता है guys मुझे combat XP मिल रहा है बाकी health और mana इसमें अभी तक मुझे देखने को नहीं मिला हो सकता है guys मैं काफी ज़्यादा कम मारा हूँ यह मौव को इस वज़े से साथ ऐसा हो रहा है कोई बात नहीं हम लोग क्या करते हैं अपने यहाँ पर आइलेंड पर आते हैं और मैं मेगमा क्यूब को ही मारूंगा और उसी को guys से हम लोग यहाँ पर मारते मारते अपना health वगरा जो है यह पार्मर वैसे guys हम लोग max करने वाले हैं लेकिन हमें यहाँ पर कहीं ना कहीं time तो guys चाहिए ही होगा और last में guys मैं यहाँ पर साड़े 800 से plus 834 कर दिया और माना guys 182 मतलब 200 के करेड़ पहुंचा दिया इसके साथ ही मुझे एक और confusion है प्लीज आप मुझे comment करके बताना अगर आप मेंसे मतलब की मेरा कोई team member मेगमा को मारता है मेगमा क्यूब को मारता है और वो अपना armor मुझे देता है तो क्या ये काम देगा या फिर नहीं मुझे जहां तक लगता है ये काम तो नहीं देता है बट guys एक पर मुझे मेरा जो confusion है वो आपस जरूर से जरूर दूर कर देना मुझे नहीं लगता है ऐसा कुछ होता है मुझे कही नहीं खुद से guys यहां पर मेगमा क्यूब को मारना होगा तो यही है guys वे जिससे आप अपने मेगमा आर्मर को guys यहां पर इंचांट करके अपग्रेड कर सकते हैं रिफोर्ज गाइज टाइटनिक लगा सकते हैं और दूसरा guys अपग्रेड मेक्स करने का यही एक तरीका है वो है guys आपको यहां पर मेगमा क्यूब को धेज सारा मारना होगा ओके रिफोर्ज वगएरा guys वही कर सकते हैं बाकी कैसा लगा यह episode आप मुस्त लाइक और comment करके जरूर बताना चलो guys मिलते हैं इस तरह के और भी मस्त वाले जहरीले वीडियो के साथ अभी के लिए गुटवाई एंड लव यॉल